तो ये बच्चों क्वेश्चन देखो, एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये कहता है two particle of equal mass go round a circle of radius R under the action of their mutual gravitational attraction, तो find the speed of the each particle. देखो अगर तुम देखोगे यहाँ से एक छोटा सा पार्टिकल स्मॉल एम का रखोगे और बगल में स्मॉल एम का रखोगे, ठीक है, तो एक दूसरे से ऊपर कितना फोर्स लगा के लगाएँगे, तो एक दूसरे से ऊपर जो फोर्स लगाएँगे वो G M square over R square लगाएँगे। और ऐसा कभी नहीं हो सकता कि ये दोनों रेस्ट में हो। अगर इस दुनिया में यही दोनों हैं, यही दोनों हैं, तो ये दोनों क्या करेंगे बोलो, कोलाइड करके एक दूसरे को ख़त्म कर देंगे, फिनिश कर देंगे और ये इक्विलिब्रियम में कभी रह ही नहीं सकते, समझ रहे ना। तो ये दोनों अगर सिर्फ यही दोनों इस यूनिवर्स में है तो ये तो भाई इधर एक्सेलरेट हो जाएगा ना, बात समझ में आ रहा। तो आर डिस्टेंस पे कोई भी दो पार्टिकल रह ही नहीं सकता, इनके पास एक्सेलरेशन जनरेट आ जाएगा फोर्स अपॉन मास, ठीक है। तो ये आ जाएगा G M over R square, इतना एक्सेलरेशन आ जाएगा। तो अब एक काम करते हैं, फिर नेचर ने क्या सोचा कि भाई अर्थ अगर मून रहेगा ऐसे रहेंगे तब तो यार कोलैप्स हो जाएगा ना, यूनिवर्सिटी डिस्ट्रॉय हो जाता अगर रेस्ट में रहता तो। तो एक काम करते हैं, सर्कुलर मोशन दे देते हैं, ठीक है। तो नेचर ने ऐसा सोचा कि एक काम करते हैं, इन दोनों पार्टिकल को अगर मैं सर्कल में मोशन करा दूं तो इक्विलिब्रियम मेंटेन हो जाएगा। वो इस सर्कल का जो है सेंटर है, आर इस सर्कल का radius है, तो इसी तरह से अर्थ और मून का केस है, अगर दोनों रेस्ट में आ जाए तो कोलैप्स हो जाएँगे। तो ये यूनिफॉर्म स्पीड से वी वेलोसिटी कांस्टेंट स्पीड से ये मूव कर रहे हैं, दो पार्टिकल है, तो हमें इस स्पीड की कैलकुलेशन करनी है। अब ये क्वेश्चन क्या है, एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और जेईई मेंस में कई बार आया, नीट में भी पूछा गया ये। तो यहाँ से इसको करने का आसान तरीका है कि भाई सिंपल सी बात है, कोई भी पार्टिकल सर्कल में क्यों मूव करता है, तो सर्कल में मूव इसलिए करता है क्योंकि अगर मैं ग्राउंड से देखता हूँ तो उस पर एक सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है और सेंट्रीपिटल की फोर्स की वैल्यू क्या होती है भाई, M V square radius of the circular path. और ये कोई ने, कोई नया फोर्स तो होता नहीं है भाई, ये क्या होता है, किसी फोर्स का रिजल्टेंट होता है। तो अगर ये किसी फोर्स का रिजल्टेंट है तो देख लेते हैं कौन सा रियल में फोर्स लग रहा है। तो अगर ये दोनों पार्टिकल इस पोजीशन पे हैं तभी भी ग्रेविटेशन फोर्स इनके बीच लग रहा है, और अगर यहाँ पे आ गए तभी भी इनके बीच ग्रेविटेशन फोर्स उतना ही लग रहा है मैग्नीट्यूड में, पर डायरेक्शन में बदल चुका होगा। तो मैग्नीट्यूड में हर पॉइंट पे ग्रेविटेशन फोर्स एक दूसरे को फील कर रहे हैं। तो ये जो ग्रेविटेशन है यही बच्चों सेंट्रीपिटल बन जाएगा, ठीक है ना, बात समझ में आया? या नहीं तो अगर सेंट्रीफ्यूगल से तुम्हारे सर ने पढ़ाए हैं तो कोई बात नहीं, सेंट्रीफ्यूगल से भी कर लो। इस अर्थ पे ही चढ़ के देखो, इस अर्थ पे ही, इस पार्टिकल पे ही चढ़ जाओ, तो तुम बोलोगे कि इधर के डायरेक्शन में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स काम करेगा जो कि M V square over R होगा, और ये सेंट्रीपिटल को सॉरी सेंट्रीफ्यूगल ने ग्रेविटेशन को बैलेंस कर दिया होगा, इसलिए मैं इस ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में पार्टिकल रेस्ट में है भाई। अर्थ से अर्थ को देखूँगा तो मुझे रेस्ट में ही तो नजर आएगा ना यार, ठीक है। तो चलो मैं सेंट्रीपिटल से कर देता हूँ, मैं ग्राउंड से देख रहा हूँ, तो इन दोनों पार्टिकल पे सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगा और उसकी वैल्यू होगी यहाँ पर एम वी स्क्वायर radius और ग्रेविटेशन फोर्स के इक्वल होगी। इनके बीच ग्रेविटेशन कितना होगा, जी एम स्क्वायर, दोनों के मास का प्रोडक्ट और radius, इनके बीच का radius कितना भाई, टू आर का स्क्वायर, ठीक है। इनके बीच का डिस्टेंस ये वाला आ जाएगा टू आर, ठीक है। तो टू आर का स्क्वायर, तो फाइनली जब देखोगे तो जी एम स्क्वायर ओवर ये आ जाएगा फोर आर स्क्वायर। तो एक लाइन और कस्ट कर लो, थोड़ा सा और सॉल्व कर लो, तो एम ने एम को खा गया और आर ने आर को, तो वी की वैल्यू आ जाएगी वन बाई टू और ये आ जाएगा G M under root R. This is the final solution. तो देखो एक बहुत ही बेहतर और अच्छा क्वेश्चन है, तो जिन्होंने इसको बनाया सबसे पहले तो उनको मैं धन्यवाद देता हूँ, thank you कि इतना अच्छा क्वेश्चन बनाया और एक कंपटीशन में आया भी है कि दो पार्टिकल इक्विलिब्रियम में कैसे रह सकते हैं अंडर द ग्रेविटेशनल फोर्स, क्योंकि रेस्ट में रहेंगे तो कोलैप्स करके ख़त्म कर देंगे। Thanks for watching this video.